Haldiram वालों ने भाई कुछ ज़्यादा ही जला दी है, थोड़ा सा जल्दी निकाल लेते तो ये हालत नहीं होती, है ना भाई।
हम्म सही में।
ये क्या बना रखा है मुझे समझ में नहीं आया आज बात।
सही में। मतलब प्रॉपर फ्लेवर जो आए ना अभी तक मैं तीनों में से उसी।
स्वागत है जी आप सबका Chatora Point के एक और नई वीडियो में।
भाई आज की हमारी कंपैरिजन वीडियो और आज हम कंपैरिजन करने वाले Makki ki Roti Sarson ka Saag का,
तीन जगह से जो है ना हमने भाई Makki ki Roti Sarson ka Saag मंगवा लिया है। एक तो सीजन आ गया है, एक हमने punjabi food की जो है ना भाई वीडियो बनाई थी जिसमें बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि Makki ki Roti Sarson ka Saag जो है ना भाई वो मिसिंग है।
क्योंकि भाई वो सीजनल फूड है और उस वक्त वो नहीं अवेलेबल था।
बिल्कुल, अब जो है ना भाई सीज़न आ गया है सरसों के साग का और मक्की की रोटी, तो भाई कॉम्बिनेशन तो यही जाता है।
हम्म
आपको जो है ना फूड की लुक दिखाएंगे, टेस्ट करेंगे और अपना एक्सपीरियंस जो है ना आप लोगों के साथ शेयर करेंगे
बाकी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना।
और एंड में आपको जो है ना इसका प्राइस भी बताएंगे। बाकी भाई वेबफेयर मीटअप हमारा जो लास्ट 18 तारीख को हुआ है वो बहुत अच्छा गया है।
हम्म
और मैं आपको बताऊं इस बार हमारे पास भाई नेपाल से लोग आए हैं, जो बहुत बड़ी बात है।
हाँ, और आप में से कुछ लोग भी थे जो हमसे वहाँ पे आके मिले हो।
बहुत मज़ा आया। कुछ पिक्स आपको शेयर कर रहा हूँ, उसके बाद जो है ना आपको फूड की लुक दिखाते हैं। तो जी सबसे पहले हम आपको दिखा रहे हैं कि जी bikanervala से जो है ना भाई हमारा सरसों का साग और मक्के की रोटी किस तरीके की आई है। ये तो आया है जी साग, इसमें है मक्के की रोटी और एक ये हमारे पास स्पून और एक ही आया है जी सैलेड का पैकेट।
हम्म
तो यहाँ से प्लेट ले लेते हैं जी। सबसे पहले आपको दिखाते हैं मक्के की रोटी जो है ना वो किस तरीके की आई है। फॉइल पेपर में दे दिया पंकज है,
हम्म और देसी घी वगैरह लगा हुआ है, कुछ तो लगा हुआ है।
कुछ तो लगा हुआ है जी। और काफ़ी पतली है यार, ये तो बहुत ज़्यादा ही पतली पतली रोटी बनाई है।
हाँ,
मक्के की रोटी थोड़ी हालांकि हैवी होती है, बाकी लुक काफ़ी अच्छी लग रही है। इसमें थोड़ा सा धनिया वगैरह चीज़ें डाली हुई हैं ताकि वो खाने में थोड़ी सी नरम रहे।
खुशबू आ रही है अच्छी।
और ऊपर घी लगा हुआ है भाई, ये काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है।
हाँ, और देसी घी की खुशबू आ गई।
रोटी ठीक है, मतलब इतनी तो चलती है, इससे ज़्यादा मोटी होती है ना तो काफ़ी हार्ड हो जाती है।
हाँ, वो ठंडे होने के बाद खाई भी नहीं जाती।
I think इसके अंदर ना थोड़ा सा इन्होंने कुछ और भी मिलाया है। ये तो भाई अब जब खाएंगे ना तो पता चलेगा। बाकी धनिया वगैरह तो चीज़ें नज़र ऊपर से ही आ रही है।
आ रही है। हम्म
ये है जी सैलेड, इसको बाद में खोलेंगे। एक स्पून दिया है। अब आपको दिखाते हैं कि सरसों के साग की लुक ज़रा कैसी है, क्योंकि भाई ये चीज़ जो है ना पंजाबियों के घर भाई साहब इस वक्त इतना दबा के बनता है कि कई कई महीने फ्रीज़र में रख के खाते हैं।
सही में।
ये ऊपर अब रोगन है या फिर घी है, ये तो खाने में पता चलेगा।
घी है,
बाकी घी है भाई, बिल्कुल सही बात है जी।
घी लग रहा है। हाँ,
ये पूरा प्योर ऊपर देसी घी डला हुआ है जी। और
और बिल्कुल प्रॉपर जो होता है ना मिक्सी में बनाया हुआ वैसे वाला है।
बिल्कुल इसमें प्याज, हरी मिर्च वगैरह चीज़ें पता चल रही हैं। I think इसमें थोड़ा सा लहसुन वगैरह भी ज़रूर डला होगा। अदरक लहसुन तो कई लोग डालते हैं, कई लोग नहीं डालते हैं।
हम्म।
बाकी हर किसी का बनाने का अपना अपना तरीका है,
अच्छा, इस कॉम्बिनेशन में एक चीज़ मिसिंग है, इस कॉम्बो में गुड़ होता है ज़रूर।
है ना। गुड़ ज़रूर होता है जी। इन्होंने सिर्फ सैलेड भेजी है।
हाँ,
आ, चलो अब आपको दिखाते हैं Haldiram से किस तरीके से आया है। और जी अब बारी है जी Haldiram की। अब इन्होंने जो है ना ऊपर भाई पूरी ऐसे अच्छे से टेपें लगा रखी है, जो कि अच्छी बात है।
ये सही है।
थोड़ा सा राइडर भी जो है ना वो रहता है कि भैया कुछ गड़बड़ नहीं करनी।
हाँ, कुछ गड़बड़ नहीं करनी।
ये निकला है जी कुछ एक डब्बी, एक ये फॉइल पेपर के अंदर, इसके अंदर हमारे वो वही होंगे Makki ki Roti, एक स्पून निकला है और कुछ भी नहीं है जी। यहाँ पे थोड़ी सी डब्बी जो है ना सरसों के साग की भाई थोड़ी सी छोटी हो गई है, ऑलमोस्ट हाफ ही लग रही है वाकई में।
छोटी हो गई, ऑलमोस्ट हाफ हो गई है। हम्म,
और इसके ऊपर कोई बहुत ज़्यादा अच्छे से घी नहीं डला हुआ, बल्कि अच्छे से क्या <laughs> मुझे तो दिख ही नहीं रहा कि है भी।
नहीं दिख रहा। हम्म,
लेकिन एक बात है, चाहे इसके ऊपर घी नहीं डला हुआ, लेकिन इसकी खुशबू बहुत अच्छी आई है, है ना।
खुशबू तो कमाल की आ रही है भाई इसमें।
इसके सरसों के साग में बहुत,
ये थोड़ी सी वैसी आ रही है जैसे हलवाई वगैरह की आती है ना खुशबू।
हाँ बिल्कुल यार, ये काफ़ी अच्छी खुशबू आई है इसमें से। ये एक डब्बी और क्या दी है ये भी देख लेते हैं जी। अच्छा जी, इसमें इन्होंने एक लाल मिर्च, हरी मिर्च और ये गुड़ है या चॉकलेट है ये देखना पड़ेगा।
गुड़ लग रहा है,
ये थोड़ा सा इन्होंने गुड़ का टुकड़ा दिया है जी, जो कि कॉम्बिनेशन में जाता है।
गुड़ दे दिया। बिल्कुल।
अब आपको दिखाते हैं कि हमारी Makki ki Roti जो है भाई यहाँ से Haldiram से किस तरीके की आई है। ये आई है जी Makki ki Roti, ये देख लो, उसमें ना ये थोड़ी सी हैवी हो गई।
ये थोड़ी सी हैवी हो गई।
और ये तंदूरी है, वो भी तंदूरी ही थी I think, हाँ वो भी तंदूरी है, लेकिन वो प्रॉपर उस तरीके की बनी नहीं हुई यार, है ना।
तंदूरी है वो भी। हम्म,
ये मुझे तंदूरी लग नहीं रही पंकज, क्योंकि तंदूरी में ना
इसमें थोड़ा सा टाइम लगाया हुआ है तो फूल गई ना सुमित।
थोड़ा सा अच्छे से सेकी हुई होनी चाहिए थी, जैसे ये प्रॉपर सेकी हुई है।
और इसके बाद घी वगैरह कुछ नहीं दिख रहा,
बहुत कम पंकज, ना के बराबर। अगर इधर देखे ना, दो पीस ही जी इसके अंदर यहाँ से मिले हैं।
हल्का सा है। हम्म
और ये थोड़ी सी जरा ज़्यादा ही Haldiram वालों ने भाई कुछ ज़्यादा ही जला दी है, थोड़ा सा जल्दी निकाल लेते तो ये हालत नहीं होती, है ना।
हम्म, सही में
बाकी ठीक है जी, दो पीस निकले हैं, थोड़े से बीकानेर वाले से हैवी लग रहे हैं। और इसके अंदर कोई सलाद वगैरह हमें नहीं मिला है जी।
कुछ भी नहीं मिली।
और मैं आपको जो है ना मेन चीज़ दिखाता हूँ, मतलब ठीक है रोटी का तो मैंने आपको फ़र्क दिखा दिया, आप अगर कलर का ही फ़र्क देखो ना तो कितनी ज़बरदस्त, मतलब कलर में कितना फ़र्क है।
ये डार्क येलो है Haldiram की और वो लाइट येलो है।
I think इसके अंदर ना उन्होंने कुछ हल्दी मिक्स करी होगी।
हल्दी मिक्स करी होगी लग रहा है।
और मेन comparison भाई, आप सरसों के साग की डब्बी का comparison कर लो, Haldiram vs Bikanervala, क्वांटिटी यहाँ काफ़ी अच्छी दी हुई है।
ज़्यादा है।
और ऊपर देसी घी, सरसों के साग में पंकज देसी घी तो कमाल करता है, सही है कि नहीं?
सही में। हम्म।
चलो जी यहाँ रखते हैं और अब आपको दिखाते हैं हमने थर्ड कहाँ से मंगवाई है, जिन्होंने पन्नी में भेजा है। और जी थर्ड हमने सरसों का साग मंगवाया है विद Makki ki Roti. ये आया है जी Wah Ji Wah से। अब इसके ऊपर कोई ब्रांडिंग नहीं है और Wah Ji Wah वाले ना भाई अभी भी ये पॉलीथिन यूज़ कर रहे हैं, जबकि बड़ा ब्रांड है जी ये।
जबकि बड़ा ब्रांड है।
इसमें हमारी Makki ki Roti आ गई जी, सरसों के साग की अब तक की सबसे बड़ी डब्बी आ गई।
हम्म।
ये कुछ प्याज और गुड़ भी है जी और हरी चटनी भी है।
ये जो प्रॉपर कॉम्बिनेशन दिया है इन्होंने।
ये प्रॉपर पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन दिया है जी। सबसे पहले आपको सरसों का साग ही दिखाते हैं, जरा इसकी लुक देखी जाए कि इसकी लुक कैसी है। इसको ओपन करते हैं फटाफट, अब आपको दिखाते हैं जी। ये देखो जी, और इसमें भी पंकज
घी प्रॉपर ऊपर तैरता हुआ दिख रहा है भाई।
तैरता हुआ जी ऊपर घी नज़र आ रहा है और बहुत बढ़िया लग रहा है। साग भी काफ़ी अच्छा जो है ना, ये मिक्सी किया हुआ होता है, ये घोटे हुए साग नहीं होते हैं।
हाँ। हम्म।
थोड़ा सा इसमें रोगन भी डाला हुआ है इन्होंने, जो कि अच्छा लग रहा है
ये मेरे को टफ कंपटीशन लग रहा है, सही बता रहा हूँ मैं।
भाई। इस बार जो है ना, इसीलिए तो मैंने कहा कि ये थर्ड जो है ना भाई Wah Ji Wah से मंगवाते हैं, थोड़ा सा पंजाबी टच भी तो आना चाहिए।
हम्म बिल्कुल।
अब ये तो पंजाबी ढाबा टाइप का ही है इनका रेस्टोरेंट जो है।
हाँ।
अब ये कैसा देते हैं, क्योंकि कंपटीशन यही दे सकते हैं भाई।
सही में।
इसमें आई है जी हमारी मिस्सी, ये मिस्सी नहीं भाई, मक्की की रोटी।
Makki ki Roti.
और भाई ये तो बहुत ही ज़्यादा पतली पतली इन्होंने बना दी, लेकिन अच्छी बनी हुई है, सॉफ्ट है। ऊपर घी देख क्या बढ़िया से लगा हुआ है, बहुत अच्छा, पतली है ना इस वजह से वो बहुत ज़्यादा ब्रेक हो रही है जी।
अच्छी है। और ब्रेक हो रही है काफ़ी बढ़िया। हाँ।
ये लो जी हमारी मक्के की रोटी। और यार ये तो, ये थोड़ा सा पोर्शन साइज अच्छा लग रहा है।
हम्म।
बाकी आ जाओ जी, ये कहाँ चिपक गया, ठीक है आपको दिखाते हैं। इसके साथ में हमारे पास एक बार रेडी कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं पूरा का पूरा, है ना।
हम्म। ठीक है।
तो भाई तीनों प्लेटें हम आपको साथ में दिखा रहे हैं, मक्के की रोटी विद सरसों का साग। यहाँ से शुरुआत करते हैं जी। यह है जी बीकानेर वाला, जिसके अंदर हमें सलाद, दो पीस Makki ki Roti और सरसों का साग भी देसी घी मिला है।
हम्म।
यह है जी पंकज,
ये है जी Haldiram की, जिसमें है Makki ki Roti, साग है, गुड़ और मिर्च है।
बिल्कुल। और यहाँ आ जाओ जी, ये है जी Wah Ji Wah से, जिसके अंदर हमें दो मक्के की रोटी, गुड़, प्याज, चटनी और ये सरसों का साग मिला है जी।
अब आप साग का पोर्शन साइज देखो तो सबसे ज़्यादा Wah Ji Wah ने दिया है, उसके बाद बीकानेर वाला ने दिया और उसके बाद Haldiram ने दिया है।
प्राइस जो है ना हम आपको अभी थोड़ी देर में बताते हैं, पहले टेस्ट करते हैं और आप हमें कमेंट करके बताओ कि आपको इन तीनों में से किसकी लुक जो है ना ज़्यादा बढ़िया लग रही है और किसकी क्वांटिटी ज़्यादा अच्छी लग रही है आपको। और भाई अब आ रही है जी फूड टेस्ट करने की, तो शुरुआत कर रहे हैं जी हम बीकानेर वाला से। इसको ना सेंटर कर देता हूँ, इसको थोड़ा सा कर दें साइड पे ताकि जो है ना थोड़ा सा ईजी हो जाए।
हम्म
और अब ले भाई बाइट तैयार कर फटाफट, ले सबसे पहले तू ही कर। तो जी पहली बाइट जो है ना तैयार करते हैं जी। ये ले लिया हमने बढ़िया सा जो है ना सरसों का साग, थोड़ा सा भर लेता हूँ और आ जाओ जी टेस्ट करते हैं। करें, चलो जी, मज़ा आ गया।
हम्म बहुत स्वाद है भाई साग तो, मज़ेदार।
बहुत टाइम बाद खाया है यार ये कॉम्बिनेशन, मज़ा ही आ गया भाई, क्या स्वाद है।
और साग साग जो है एकदम क्रीमी है, बहुत बढ़िया घुटा हुआ, घुटा हुआ नहीं सॉरी मिक्सी में किया हुआ।
मिक्स ही करा हुआ, क्योंकि घुटा हुआ इतना ज़्यादा स्मूदी क्रीम की तरह नहीं होता है, ये बहुत बढ़िया बना हुआ है।
हम्म नहीं होता। ये बहुत क्रीमी है, ऊपर घी वगैरह के फ्लेवर जो आ रहे हैं काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, हल्का हल्का तीखापन है, मज़ा आ रहा है
बहुत ज़्यादा तीखापन नहीं है, बहुत मसाले जो है ना प्रॉपर अच्छे से डाले हुए हैं, अदरक लहसुन।
बहुत। हाँ जैसे इसके अंदर हरी मिर्च वगैरह डली होती है ना, हरी मिर्च का थोड़ा थोड़ा सा फ्लेवर वगैरह महसूस हो रहा है।
वो थोड़ी देर बाद जब है ना जीभ में थोड़े थोड़े थोड़ी देर बाद जो है ना मिर्च महसूस हो रही है।
हाँ बिल्कुल
सबसे पहले तो जी जो टेस्ट है ना साग का वो अल्टीमेट है।
कमाल का।
देसी घी का पता चल रहा है, रोटी जो है काफ़ी मतलब मक्की की रोटी हार्ड हो जाती है, इतनी देर होने के बाद भी सॉफ्ट है, नरम है, मज़ा आ गया यार।
हम्म बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन, मज़ेदार।
तो जी बीकानेर वाले को अब हमने रख दिया जी साइड पर, कर दिया है साइड पर। और अब जो है हम Haldiram को टेस्ट करेंगे।
Haldiram
ले उठा, आज ही वीडियो आनी है और ऑलमोस्ट अभी टाइम मैं आपको बताऊं तो दो तीस हो चुके हैं। आज तगड़ा वाला वो है,
दो तीस हो गए हैं और छः बजे वीडियो आनी है।
छः बजे वीडियो आनी है भाई। बाइट तैयार करते हैं। ये थोड़ी सी यार मेरे को हार्ड लग रही है, थोड़ी सी मोटी भी तो है ना ये।
हार्ड है। हम्म ट्राई करते हैं,
चलो जी अब इसको Haldiram की बाइट जो है ना टेस्ट करते हैं। मुझे मज, मुझे मज़ा नहीं आया यार सही में।
वो ज़्यादा बढ़िया लगा।
Haldiram से मैं बहुत ज़्यादा तगड़े लेवल की उम्मीद कर रहा था, आज तो भाई Haldiram में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया।
हम्म
सबसे बड़ी बात पता है इसके अंदर माइनस पॉइंट क्या जा रहा है, साग से भी ज़्यादा जो है ना वो लहसुन का फ्लेवर जो है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ रहा है, कुछ हद से ज़्यादा ही डाल दिया,
बीकानेर वाला बहुत ज़्यादा स्वाद है। हम्म बाकी भाई इस साग के अंदर ना देसी घी वगैरह के फ्लेवर बिल्कुल भी नहीं आ रहे।
बिल्कुल भी नहीं आ रहा। हाँ एक चीज़ थोड़ी सी अच्छी है, ज़रा साबुत खड़े मसाले धनिया वगैरह जो है ना, साबुत धनिया वगैरह डला हुआ है, लेकिन ना
हम्म और तीखापन की बात करें तो ये थोड़ा सा ज़्यादा तीखा लग रहा है मेरे को।
और ये जो रोटी जो है ना पीछे से जो थोड़ी सी ज़रा ज़्यादा ही लाल हो गई, इसके ना हल्की हल्की बाइट के अंदर कड़वाहट आ रही है, वो चीज़ भी जो है ना अच्छी नहीं लग रही है यार।
हम्म
और ये अब बारी है जी Wah Ji Wah से जो हमारी Makki ki Roti Sarson ka Saag आया ना, मेरे को भी भाई अगर ये फेल हुआ तो यार
इससे मेरे को बहुत उम्मीद है।
हम्म
मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि ये तो भाई पंजाबी रेस्टोरेंट है।
सही में
रोटी जो है बिल्कुल पतली होने की वजह से थोड़ी सी कड़क हो गई है।
कड़क है।
साग काफ़ी अच्छा लग रहा है, बहुत बढ़िया हुआ हुआ है और देसी घी वगैरह भी काफ़ी अच्छे से नज़र आ रहा है। आ जाओ जी टेस्ट करें।
ठीक है, हल्का नमक भी तेज है।
हल्का सा नमक क्या बहुत ज़्यादा ही तेज़ है, मसाले बहुत ज़्यादा तेज़ हैं, फ्लेवर्स का तो पता ही नहीं चल रहा भाई ये क्या बना रखा है, मुझे समझ में नहीं आया आज बात।
हम्म सही में मतलब प्रॉपर फ्लेवर जो आए ना अभी तक मैं तीनों में से उसी में आए बीकानेर वाला में।
सबसे ज़्यादा स्वाद जो है ना Makki ki Roti Sarson ka Saag जो लगा है ना भाई, वो लगा है जी बीकानेर वाला का।
हम्म सारे के सारे मसाले प्रॉपर बैलेंस है उसके अंदर, कोई भी चीज़ ओवर पावर नहीं कर रही। जैसे इसके अंदर नमक बहुत ज़्यादा ओवर पावर कर रहा है।
अच्छा, इसमें जो हम समझ रहे थे कि वो देसी घी है, वो रोगन डला हुआ है।
हम्म
इसमें भी ना देसी घी का बिल्कुल भी फ्लेवर नहीं आया। जो थोड़ा सा देसी घी का फ्लेवर आ रहा है वो रोटी से आ रहा है।
वो रोटी के ऊपर आ रहा है।
वो रोटी में जो इन्होंने थोड़ा बहुत लगा रखा है ना वो ठीक लग रहा है।
हम्म
आपको ना इन तीनों का प्राइस बताते हैं जी।
भाई Haldiram से आया Makki ki Roti Sarson ka Saag का कॉम्बो टू फिफ्टी टू रुपीज़ का, बीकानेर वाला से आया टू एट्टी फोर रुपीज़ का और Wah Ji Wah से आया जी वन सिक्सटी एट रुपीज़ का।
तो भाई बिल में आपने देख लिया कि बीकानेर वाला और Haldiram जो है ना तीस तीस रुपए तो भाई ये ले रहे हैं जी पैकिंग चार्ज।
हम्म
Wah Ji Wah से जो है ना यहाँ पे पैकिंग चार्ज नहीं लगा है। प्राइस देखें तो सबसे कम जो है भाई वो Wah Ji Wah का है।
हाँ, थोड़ा सा फ्लेवर को अगर सही कर देना मसाले वगैरह को, जैसे नमक तेज है तो ये बेस्ट हो सकता था।
ये बेस्ट हो सकता था, इसमें मसाले थोड़े से लाइट करें, देसी घी डाले तो ये बहुत टॉप लेवल का हो जाएगा और बेस्ट सेल इनकी हो जाएगी।
हाँ, दस बीस रुपये बढ़ा दे, देसी घी डाल दे इसमें थोड़ा सा और।
<laughs> सही बात है। चलो ठीक है, ओवरऑल की बात करें तो हमें जो सबसे बेस्ट पसंद आया जी वो आया जी बीकानेर वाला का।
बीकानेर वाला।
इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
Bye bye.
और अगर आप अपना कोई आइडिया हमें शेयर करना चाहते हो कि हम क्या और इम्प्रूव करें या क्या आप देखना चाहते हो तो हमें कमेंट करके जो है ना ज़रूर बताना।